दोस्तों, बॉलीवुड के कॉमेडियन स्टार के नाम से जाने जाने वाले बॉलीवुड एक्टर rajpal yadav की करोड़ों की संपत्ति को सीज कर दिया गया है और साथ ही rajpal yadav के उस बंगला पर बोर्ड लगा दिया गया है और उस बोर्ड पर लिखा गया है कि इस प्रॉपर्टी को न तो कोई खरीद सकता है और न ही कोई बेच सकता है। तो दोस्तों, आखिरकार rajpal yadav का करोड़ों का संपत्ति सीज क्यों कर दिया गया है और साथ ही उस बंगला को सीज किसने किया है, बताएंगे पूरी जानकारी इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए इस तरह के बॉलीवुड लेटेस्ट अपडेट के लिए। आप सभी को बता दूं कि rajpal yadav का साल 2012 में एक फिल्म आया था और उस फिल्म का नाम था आता पता लापता और इस फिल्म को rajpal yadav की पत्नी ने ही खुद डायरेक्ट और प्रोड्यूस की थी और इस फिल्म को बनाने में करोड़ों का लागत लगा था, जिसके लिए rajpal yadav ने सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया से 5 करोड़ का लोन लिए थे। फिर उसके बाद जब फिल्म रिलीज ही होने वाला था, लेकिन उससे पहले rajpal yadav पर एक बिजनेसमैन ने धोखाधड़ी का आरोप लगाया था, जिसके चलते rajpal yadav की फिल्म अता पता लापता को दिल्ली हाई कोर्ट ने रिलीज होने पर रोक लगा दिया गया था। और फिर कई विवादों के बाद rajpal yadav का फिल्म अता पता लापता 2 नवंबर 2012 को रिलीज हुई और रिलीज होने के बाद ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह से फ्लॉप रही और करोड़ों की लागत में बनी फिल्म अपना खर्चा भी नहीं निकाल पाया और सिर्फ 38 लाख रुपया की कलेक्शन किया था। तो दोस्तों, आप क्या कहना चाहते हैं सबको हंसाने वाले कॉमेडियन स्टार rajpal yadav के इस सैड न्यूज के बारे में? अपना राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा।